नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे टमाटर की चटनी। ये बहुत ही लजीज होता है और बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसको हम किस तरह से बनाए हैं। तो टमाटर की चटनी बनाने के लिए हमने ये चार लाल टमाटर ले लिए हैं जो अच्छे से पके हुए हैं और उनको हमने ये जाली रख के और उस पर रख दिया है भूनने के लिए। और इसको हम सब तरफ़ से उलट पलट के अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद हम इसकी चटनी बनाएँगे। तो ये जाली रखने से क्या होता है कि बर्नल पे टमाटर जो है चिपकता नहीं है। तो इस तरह से हमने देखिए भून के उतार लिए हैं और अब हम इसके छिलके उतार देंगे। तो अभी ये थोड़ा गर्म है तो हम बचा के इसको छिलके निकाल रहे हैं। और अब हमने ये फोक ले लिया है जिससे हम इसको थोड़ा सा दबा के फोड़ देंगे तो ये जल्दी ठंडा हो जाएगा। और उसके बाद हम इसको अच्छे से मसल लेंगे। तो पहले मैं इसको देखिए चम्मच से इसको दबा देती हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए। तो अब ये देखिए ठंडा हो चुका है, हमने इसको हाथ से अच्छे से मसल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे, ये हमने लहसुन काट के रखा है, हरी धनिया है, हरी मिर्च है और प्याज है। तो इन सबको हम इसमें मिला देंगे और अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देंगे। तो अब हम इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे और नमक का आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। यकीन मानिए ये बहुत ही स्वादिष्ट चटनी होती है और जब सब्ज़ी वगैरह खा के मन उब जाए तो आप इस चटनी को ज़रूर बनाएँ और बहुत टेस्टी लगती है और देसी टमाटर हो तो और भी अच्छा लगता है। तो चटनी हमारी देखिए तैयार हो गई है, हमने एक प्लेट ले लिया है जिसमें हम सर्व कर देते हैं और इसको आप किसी भी चीज़ से खा सकते हैं, चावल दाल के साथ या रोटी के साथ, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चटनी हमारा बनके तैयार हो गया है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।